यामाहा R15 version 4 के अंदर जो डार्क नाइट एडिशन है ना उसमें और एक न्यू कलर आप्शन है आपके लिए मैट ब्लैक कलर उइट गोल्ड टाच देखिए आपर कहीं कहीं पे आपको गोल्ड कलर के साथ अलाई हुई ज और स्टिकर देखने को मिल जाएगा दोस्तों इस बाइक में और कुछ न्यू आपडेट नहीं है और इस मॉडल में कुई कियर सीप्टर भी नहीं है आपके बस ये ब्लैक कलर के साथ गोल्ड कलर टच पाओगे और इसमें ब्लूटूथ का निक्टिवीटी भी है इस बाइक की एक शुरूल प्राइस है 183,700 ओनल इस मॉडल की फॉन्ट साइट में यहाँ पे हैं इसके दो रियर भी हो मिरर फिर यहाँ पे आप पाओगे टन्सपारिंट उइंट सिल्ट और इहाँ पे हैं इसके नामबर पेट सेक्शन और इसके ठीक नीचे यहाँ पे हैं क्लॉसी ब्लैक कलर की उपर गोल्ड कलर में लि में यहां पर हैं फाइबर माटगार साती आप यहां पर आओगे आप साइड डाउन पॉंट फोक्स साती इसमें 282 mm की फॉंटीज के साथ डूएल चनल एबेस बोल्ड कलर एलाइवील और इसमें टैयर सिक्षन हैं 100 by 80 70 निच की टीव ब्लेस टैयर इस मॉडल की रियर साइड में है 220 mm 50s विट डूएल चनल एबेस और इसमें निशन ब्रेक सिस्टम रियर साइड में गोल्ड कलर एलाइवील की ऊपर है 140 by 70 70 निच की रेडियल टीव ब्लेस टैयर इस मॉडल की सीट हाइड 815 mm पर इसमें कोई स्पेसल स्टेक्चर नहीं है इस सीट में आर्वान फाइ सेम है तार्स इंडिकेटर देखिए इसमें बलब है जो मैं आपको पहले कहा और इहां पे है नाम बाट वेत लाइट तो इस मोडल की जो हेंडल बार सेक्शन है एक्लिप अडेल बार है इसमें तो इसमें इहां gaming हैं इसी की section तो इसमें भी कोई changes नहीं है यहां पर देखें जो handlebar end है grip switch है इसमें भी कोई पुराना design है इसमें कोई आपडेट नहीं है इस तरफ भी देखें कुछ भी नया update नहीं है इस साल बस जो r15 की m-series है उसमें ही सबसे बड़ा update है आप वो वीडियो एक बार जरूर चेकेजिया उपर आई बटन में राइट सर्मा को लिक पील जाएगा देखें इस सबाई की जो display है वो भी पुराना ही है old model तो दोस्तों आखिर में मैं आपको एक बार फिर से कहे दू कि यह जो model और color है या महा R15 version 4 dark night edition color black and gold तो इसमें जो आप पाओगे बस यह matte black color के साथ gold color touch जो sticker है जो ally will है इसमें आप gold color touch पाओगे और कुछ इसमें नया नहीं है बस वो ही old model है जो पिछले साल था और इसमें engine spec इसकी mileage जो भी है same है तो इसमें कुछ नया changes नहीं है अगर आप चाहो तो R15 M series के साथ जाओ उसमें बहुत कुछ new update है तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा दोस्तों तो इस वीडियो को एक like जुरूर कीजे शेयर कीजे और subscribe कीजे इस Indian bike channel को तो हम मिलते है new update के साथ thank you